दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन लोगों को लेकर जो एजेंट्स लोग इंडिया में लोगों से दो लाख, ढाई लाख रुपए ले रहे हैं सिर्फ इसलिए कि वो ऑफ़र दे रहे हैं लोगों की आप सऊदी अरब जाओगे किसी अदर गल्फ़ कंट्री जाएंगे तो वहाँ पर आपको अच्छा जॉब मिलेगा, कॉल सेंटर का जॉब मिलेगा, हाउस ड्राइवर का जॉब मिलेगा और वहाँ से दो लाख, ढाई लाख रुपये ले रहे हैं और सिंपली आपको गल्फ़ कंट्री को भेज दे रहे हैं। लेकिन उसके बाद क्या होता है, आप जब वहाँ पर चले जाते हैं तो जो रिजल्ट हो तो जो रिजल्ट होता है बहुत ही निराश करने वाला होता है। उसके बाद आपका जो एजेंट होता है उसके ऊपर से आपका विश्वास ख़त्म हो जाता है। तो आपके मन में ये ख्याल ज़रूर आता होगा कि काश कोई ऐसा ऑनलाइन सिस्टम होता, कोई ऐसी वेबसाइट होती जिससे कि आप अपना वीज़ा पहले ही चेक कर पाते, एजेंट को पे करने से पहले आप चेक कर पाते कि वीज़ा किस चीज़ का है, आपका कफिल का नाम क्या है, हर चीज़ आप चेक कर पाते। तो टेंशन मत लीजिए दोस्तों, इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पे आपसे बात करने वाले हैं और सिंपली हम आपको लाइव करके दिखाएंगे कि आप अपना वीज़ा, चाहे वो कुवैत का हो, सऊदी अरब का हो, किसी भी गल्फ़ कंट्री का हो, आप अपना वीज़ा चेक कर सकते हैं बिना एजेंट के। एजेंट से आप वीज़ा नंबर ले लीजिए और सिंपली आप वीज़ा नंबर डाल के चेक कर सकते हैं कि आपका वीज़ा किस चीज़ का है और आपका कफिल का क्या नाम है, हर चीज़ आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों, मैं हूं शमशाद और आप देख रहे हैं Unlimited seekho। तो चलिए कुछ नया सीख लेते हैं। दोस्तों, इस पूरे स्टेप को समझाने के लिए मैं ले जाना चाहूँगा आपको अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर, वहीं पर मैं स्टेप बाय स्टेप आपको ये प्रोसेस करके दिखाऊंगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हर रोज़ ऐसी एक अपडेट मैं लेकर आपके लिए आता रहता हूं।
दोस्तों अब हम आ चुके हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर। यहीं पर हम पूरा स्टेप आपको लाइव बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम अपना कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं पहले अपना ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। सिंपली यहाँ पर आपको टाइप कर देना है M O I dot K U W A I T यानी कुवैत। उसके बाद जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का पहला वाला पेज आपके सामने आ चुका है। सिंपली आपको इस पेज के बारे में जी चाहे तो पढ़ लेना है, अगर नहीं पढ़ना है तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पेज पे दोस्तों क्लिक करेंगे, ये थोड़ी सी टाइमिंग लेगा। उसके बाद सिंपली आपके सामने ऐसा एक पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर ई सर्विसेज पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ई सर्विसेज पे क्लिक करेंगे, आपको सिंपली पहला वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, ये वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन हैं, लेकिन आपको सिर्फ यही वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, तुरंत आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। आपको सिंपली यहाँ पर इंडिविजुअल्स वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक इंक्वायरीज पे क्लिक कर देना है।
जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, आप देख पा रहे हैं यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं। Traffic violations, market licence, residence, visas, बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन आपको यहाँ पर इंक्वायरी अबाउट वीज़ा एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपको वीज़ा नंबर डालने का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। तो मैं अपना वीज़ा एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर एंटर कर लेता हूँ। उसके बाद में मैं आपको नेक्स्ट का प्रोसेस बताता हूँ। उसके बाद आपको सिंपली एम्फेसिस का ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अगर आप इंग्लिश में यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पर कुछ और लिखा देखने को मिल सकता है। उसके बाद जैसा कि आप देख पा रहे हैं वीज़ा नंबर और ये जो है ये बता रहा है कि आपका वीज़ा अप्रूव्ड हो चुका है। दोस्तों यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे, आपके कंप्यूटर के डाउनलोड फोल्डर में एक पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो चुकी है। तो चलिए मैं उसको ओपन करके आपको दिखा देता हूँ कि वहाँ पर क्या-क्या इन्फॉर्मेशन शो अप की गई है। तो ये है मेरा डाउनलोड्स का फोल्डर। मैं सिंपली इसको ओपन कर लेता हूँ। मैं यहाँ की देख पा रहा हूँ एप्लीकेशन विद एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे एक फ़ाइल बना दी गई है। देख लीजिए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये है मेरा एंट्री वीज़ा जो कि सिंगल एंट्री वाला है और इसका जो ड्यूरेशन है, वो जो एग्रीमेंट है वीज़ा का, वो दो साल का है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, मैं इसको ब्लर कर रहा हूं क्योंकि कम्युनिटी गाइडलाइंस का बहुत डर रहता है आजकल यूट्यूब पे, इसलिए आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये जो है इन्फॉर्मेशन आज तक यूट्यूब पे किसी ने नहीं बताई है। मैं पहला आदमी हूं जो इस यूट्यूब इन्फॉर्मेशन को आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं।
आई होप दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ।